अधिया दोस्तों मोटिवेस्टन टेक्नलोजी में आप सभी का स्वागत है मैं इम्रान सेफ़ी दोस्तों आज हम बात करेंगे आज हम आपको उसके बारे में बताएगे आप इस वीडियो को आगे तक पूरी पूरी वीडियो को हमारी देखे आपको कैसे यह तातू कारे करते हैं यह आपको जब हम किसी फसल के अंदर नाइट योजन का प्रियोग करते हैं तो दोस्तों नाइट योजन जो पोधा होता है उसकी जड़े होती है जो रूट होती है तो उसके अंदर नाइट योजन यंतर नत्र से पोधों में आकार में विरद्धी करती है जैसे आप देख रहे हो ना विरद्धी करती है और धीरे-धीरे इसके जो पोसकता तो जो मटी के अंदर होते है वो धीरे-धीरे कारिये करते हैं यह पोधों में प्रोटीन और नाइटियोजन अगर कमी होती है तो पोधे से जो पत्ता होता है वो नीचे गिरने लग जाता है और वो सूक जाता है पोदोको देता है जैसेटर फॉला रिफीडिंग और नाइटरी जया सन इस तरह से आप देख रहे हो के पिलां्ट को PLAY पिलांट की विरद्धि भी करता है और ढिरे ढिली इसका पोक्सितźं जो होता है वह ढू़ पोधों में जल्दी गिनने से जो पोधे मजबूती होती जोड़ों को मजबूत करता है और पोधों को गिनने से भी रोकता है तो पोटेसियम का पोधों में बहुत बड़ा महत्व होता है इसी तरीके से पोटेसियम काली होता है, वो रूट की पिर्करियाओं को मजबूती देता है और प्रीमरी रूट होती है। काई कशान ऑई जाती है, जो उसके अंदर कुछ ऐसे ततवाहीरिल जाते है। बावेंज से पोसकताथ मिलने के बावजूद जो प्लांट होता है उसको नुकसान होने से बजाता है और जो बीज हमने मिटी में बॉया है उसकी आंक्रोणा में आवजude आवसिखगो के विकास में सायक भी करता है और फूलों को फूलों को आए फूलों को सही तरीके से बढ़वार करता है और जड़ों को मजबूती देता है और प्लांड को बहुत हाइड तक लेके जाता है तो फार्स फॉरस का यही कार्य होता है पोधों में प्रोटीन की आज़सिकता को भी बढ़ाता है और ये इस तरह से कार्ये करता है तो अगर ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी तो इसको सस्क्राइब और लाइक करना